कोरोना संकर के बीच लोगों ने मास्क को अपने जीवन से जोड लिया है और अब लोग मास्क को सुरक्षा के साथ ही फैशन से भी जोड रहे हैं कोई कपड़ों से बने रंग बिरंगे मास्क पहन रहा है तो कोई एम्रोइडरी किये हुए इसी बीच एक और अजब गजब मास्क देखने को मिला महराश्ट्र के पूने के रहने वाले शंकर कुराडे का अब तक का सबसे महगा मास्क काफी चर्चा में है शंकर कुराडे दो लाख नवासी हजार रुपए है शंकर सोने के बहुत शौकीन है और अपने शरीर पर तकरीबन तीम किलो सोना हमेशा पहने रहते हैं दसों अंगलियों में सोने की अंगूठी, सोने की चेन और कलाईयों में ब्रेसलेट शंकर के पास हमेशा देखी जा सकती है दो लाख नव्बे हजार रुपए में बनाए गए इस मास्क में दो तोला सोना इस्तमाल किया गया है शंकर ने बताया कि उन्होंने टीवी पर एक शक्स को चांदी का मास्क पहने देखा था उसके बाद से ही सोने का मास्क बनाने का ख्याया लाया शंकर ने कहा कि ये एक पतला मास्क है जिसमें कई सारे छे थे ताकि सास लेने में कोई कठनाई ना हो उन्होंने कहा कि हाला कि मैं इस बात को लेकर पूरी तरह से आश्वस्त नहीं हूँ कि ये मास्क प्रभावी होगा या फिर नहीं लेकिन शंकर को देखकर तो ये कहना ही होगा कि शौक बड़ी चीज है कि शौक बड़ी चीज होगा कि शौक बड़ी चीज है